हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? आप सभी का गैसों के इस टॉपिक में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम यहाँ से गैसों को पढ़ने वाले हैं और उन गैसों में भी एक गैस को हम यहाँ से पढ़ने वाले हैं, oxygen gas. इस oxygen gas से रिलेटिव किस प्रकार से हमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन सभी बातों को हम यहाँ से वन बाई वन करके यहाँ से पढ़ने वाले हैं। तो मेरे साथ इस छोटे से वीडियो में आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, जिससे कि मैं आपको उन क्वेश्चनों को भी दिखा सकूं जो एग्जाम में ऑक्सीजन से रिलेटिव आपको पूछे गए हैं। चलिए तो सेशन को सेशन की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आपने यहाँ से पढ़ा है कि आज हम ऑक्सीजन के बारे में पढ़ने वाले हैं। ऑक्सीजन को प्रतीक चिन्ह तो आपके पास कुछ इस प्रकार से होता है, और लेकिन हम इसको ऑक्सीजन जो गैस होती है, इस oxygen gas को O2 के नाम से जानते हैं, oxygen gas, ठीक है ना। इसके अलावा देखिएगा, यदि हमें एग्जाम में ऐसी बातें पूछी जाती हैं कि oxygen gas की खोज किसने की, तो आप दो वैज्ञानिकों का नाम याद रखिएगा, एक तो होता है सीले और एक होता है प्रिस्टले। इन दोनों वैज्ञानिकों ने ऑक्सीजन खोज से संबंधित हमें जानना होता है, तो इन दोनों का ध्यान रखिएगा। यदि आपको ऑक्सीजन की खोज यदि पूछी जाती है एग्जाम में, तो दो वैज्ञानिक लिखे होंगे, एक तो लिखे होगा प्रिस्टले और एक लिखा होगा आपके पास कौन सा, सीले। दोनों में से जो भी लिखा हो वो आपका वहां से सही आंसर होने वाला है। इसके अलावा ऑक्सीजन जो गैस होती है, ये oxygen gas द्विपरमाण्विक होती है, मतलब इसमें दो परमाणु होते हैं। जैसे आप यहां से भी देख पा रहे हैं इसमें कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हैं। तो ऐसा हम यहां से लिख सकते हैं कि oxygen gas, oxygen gas, oxygen gas द्विपरमाण्विक होती है। कैसी होती है? द्विपरमाण्विक होती है, मतलब परमाण्विक मतलब इसमें दो परमाणु होते हैं, द्विपरमाण्विक होती है, द्विपरमाणुक होती है। इसके अलावा देखो, ऑक्सीजन जो होती है, इस ऑक्सीजन से संबंधित हम ऐसे यहां से ध्यान रख सकते हैं कि ऑक्सीजन आवर्त सारणी में इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, कहने का मतलब है कितने नंबर पे आता है। यदि इसके परमाणु क्रमांक की बात की जाए तो ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक होता है कितना, परमाणु क्रमांक जिसको अंग्रेजी के जेड लेटर से लिखा जाता है, इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ होता है। लेकिन परमाणु द्रव्यमान की यदि बात की जाए, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान, यदि परमाणु द्रव्यमान यदि पूछा जाता है हमारे से एग्जाम में, तो परमाणु द्रव्यमान को लिखा जाता है किससे, ए से। लेकिन यहाँ ऑक्सीजन तत्व का हम परमाणु क्रमांक पता नहीं कर रहे, यहाँ oxygen gas का हम परमाणु परमाणु द्रव्यमान पता रख रहे हैं। तो यहाँ कितने ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है, मतलब एक ऑक्सीजन को तो हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं आठ और सोलह, इस प्रकार से लिखा जाता है ऑक्सीजन को, यानी कि ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? 16। एक ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है कितना? 16। यहां तो आपके पास दो ऑक्सीजन है, यानी 16 दुआ कितना? 32। ऑक्सीजन जो गैस होती है, इस ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान होता है कितना? 32 होता है। इंपॉर्टेंट है, रेलवे की विभिन्न कैटेगरी के एग्जाम में आपको यहां से क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि oxygen gas का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है। यदि आगामी एग्जाम में यदि आपको ऐसा कुछ पूछा जाता है तो आप वहां से ऐसा जवाब बता सकते हैं कि oxygen gas का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, 32 होता है। इसके अलावा जो ऑक्सीजन जो गैस होती है, इस oxygen gas से रिलेटिव और बातें हम यहाँ से जानते हैं। oxygen gas जो होती है ये किसी भी ईंधन को जलाने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, यानी कि जो सभी इस दुनिया में सभी जो ईंधन हैं वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही जलते हैं। यदि ऑक्सीजन नहीं होता है तो कोई भी ईंधन वहां जलने के लिए पर्याप्त नहीं होता है। मतलब किसी भी वस्तु को जलाने में, कहने का मतलब आग को जलाने के लिए कौन रिक्वायरमेंट रहती है? oxygen gas की आवश्यकता होती है। किसी भी ईंधन को जलने के लिए, किसी भी ईंधन को जलने के लिए, जलने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। ऑक्सीजन की, किसी भी ईंधन को जलने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, ऑक्सीजन की आवश्यकता। या इसी बात को ऐसे भी लिखा जा सकता है कि आग को जलाने के लिए, आग को, आग को जलाने के लिए, जलाने के लिए, जलाने के लिए oxygen gas की आवश्यकता होती है। oxygen gas की, oxygen gas की आवश्यकता होती है, oxygen gas की आवश्यकता होती है। यानी कि कोई भी जो जिस पे हम आग लगा रहे हैं वो आग तभी जल सकती है जब हमारे पास oxygen gas की पर्याप्त मात्रा उपस्थित हो, ठीक है ना। आग को जलाने के लिए oxygen gas की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। इसके अलावा यदि हम वायुमंडल में परसेंट की बात करें कि यह गैस O2 जो गैस है, ऑक्सीजन जो गैस है, ये वायुमंडल में पर्याप्त मात्रा में कितने में उपस्थित होती है, प्रतिशत में यदि हम बात करें तो वायुमंडल में, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा, वायुमंडल में, वायुमंडल में ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा, वायुमंडल में ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा, ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा प्रतिशत मात्रा जो होती है, प्रतिशत मात्रा 20.9% आप बता सकते हैं, 20.9% पाई जाती है। इसी के साथ एक कथन और ध्यान रखें आप, वायुमंडल में सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाने वाली गैस होती है नाइट्रोजन, और दूसरे नंबर पर सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस होती है कौन सी? ऑक्सीजन। इसको हूबहू एसएससी की एग्जाम में आपको यहां से क्वेश्चन पूछा गया था कि दूसरे नंबर पर वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी होती है। तो यदि फर्स्ट नंबर पर पूछे तो नाइट्रोजन आपको बताना होगा, और दूसरे नंबर पे यदि पूछा जाता है तो दूसरे नंबर पर सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली जो गैस होती है वो होती है कौन सी? oxygen gas होती है। तो वायुमंडल में, वायुमंडल में दूसरी सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस होती है, दूसरी सर्वाधिक, दूसरी सर्वाधिक पाई जाने वाली, पाई जाने वाली दूसरी सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस होती, गैस होती है। पहले नंबर पर तो कौन होती है? नाइट्रोजन होती है, लेकिन दूसरे नंबर पर सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी होती है? oxygen gas होती है। यदि इसका परसेंट पूछा जाए तो वो भी हम लोग यहाँ से बता सकते हैं कि oxygen gas का परसेंट कितना होता है, 20.9% होता है। ठीक है, इसके अलावा देखो हमारी जो बॉडी होती है, इस हमारी बॉडी में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व के बारे में यदि आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो वो भी आप लोग वहां से बता सकते हैं। किसके बारे में? ऑक्सीजन के बारे में, कि हमारी बॉडी में यानी कि मनुष्य की बॉडी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला जो तत्व जो होता है वो होता है कौन सा? ऑक्सीजन होता है। तो इस कथन को भी लिखिएगा कि मनुष्य के शरीर में, मनुष्य के शरीर में, मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व, सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व, पाया जाने वाला तत्व, सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व ऑक्सीजन होता है। कौन होता है? ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन होता है। सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व कौन सा होता है? ऑक्सीजन होता है। इसके अलावा देखो एक इंपॉर्टेंट बा, बात और है यहाँ से, दुनिया के सभी जो सजीव होते हैं वो श्वसन की क्रिया के दौरान जिस गैस को उपयोग करते हैं, जिस गैस को शरीर के अंदर लेते हैं, वो गैस होती है कौन सी? ऑक्सीजन। तो दुनिया के सभी सजीव ऑक्सीजन को श्वसन की क्रिया के रूप में कहाँ लेते हैं? शरीर के अंदर लेते हैं। तो इस बात को आप ध्यान रखें, सभी सजीव, सभी सजीव श्वसन की क्रिया में, सभी सजीव श्वसन की क्रिया में, श्वसन की क्रिया में, श्वसन की क्रिया में oxygen gas का उपयोग करते हैं।
ऑक्सीजन का ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत सी परीक्षाओं में आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि श्वसन की प्रक्रिया में किस गैस का उपयोग किया जाता है, तो किस गैस का उपयोग किया जाता है? oxygen gas का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा देखो, हमने इसके पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और इसी से संबंधित पढ़ा था कि सभी ईंधन ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही जलते हैं, यानी कि आग को जलाने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? oxygen gas जिम्मेदार होती है। इसके अलावा देखो, सभी सजीव श्वसन की क्रिया में ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। सभी जो सजीव होते हैं वो श्वसन की क्रिया में कौन सी गैस का उपयोग करते हैं? oxygen gas का उपयोग करते हैं। इसके अलावा वायुमंडल में ऐसी कौन सी क्रिया होती है जिसके द्वारा oxygen gas का उत्पादन होता है, मतलब निर्मित होती है, तो वो होती है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया एक ऐसी क्रिया होती है जिसके द्वारा वायुमंडल में ऑक्सीजन का क्या होता है? उत्पादन होता है, प्रोड्यूस होती है कहने का मतलब। तो वो आप यहां से लिख सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा, क्रिया के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा oxygen gas का, oxygen gas का, oxygen gas का उत्पादन होता है, oxygen gas का उत्पादन होता है। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कौन करते हैं? पेड़ पौधे करते हैं। कौन करते हैं? पेड़ पौधे करते हैं। लेकिन परीक्षा में एक डिफरेंट पर्सन यहां से देखने को मिला, वो पर्सन ये था कि यदि सभी वनस्पति इस पृथ्वी पर जितनी भी वनस्पति जो पाई जाती है, यदि सारी की सारी वनस्पति को हम नष्ट कर दें तो कौन सी गैस की मात्रा की कमी हो जाएगी? तो वो हो जाएगी ऑक्सीजन की। ऐसा क्यों हो पा रहा है? क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कौन कर रही है? वनस्पतियां। जो सभी जो वनस्पति होती है, सभी जो पेड़ पौधे होते हैं, वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया के द्वारा ऑक्सीजन को वायुमंडल में छोड़ते हैं। यदि वनस्पति खत्म हो जाएगी तो वायुमंडल में किसकी कमी हो जाएगी? ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन का उत्पादन किसी क्रिया के द्वारा नहीं हो रहा है। फिर तो यहां से लिखें, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में आपको यहां से क्वेश्चन भी पूछा जाता है क्या कि सभी वनस्पति, सभी वनस्पति यदि नष्ट हो जाएं, नष्ट हो जाएं तो वायुमंडल में, तो वायुमंडल में, वायुमंडल में oxygen gas की कमी हो जाएगी, oxygen oxygen gas की, oxygen gas की कमी हो जाएगी, कमी हो जाएगी, oxygen gas की कमी हो जाएगी, ठीक है ना। क्यों कमी हो जाएगी इसका रीजन आप जान चुके हैं यहाँ से कि सभी जो वनस्पतियां हैं ये सभी वनस्पतियां प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान वायुमंडल में ऑक्सीजन को उत्पन्न करती हैं, उत्पाद करती, उत्पाद के रूप में बाहर निकालती हैं। यदि वनस्पतियां नहीं होंगी, प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं होगी, और प्रकाश संश्लेषण क्रिया यदि नहीं होगी तो वायुमंडल में जो O2 आ रही है उसका आना भी क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो यदि वनस्पतियां नष्ट हो जाएंगी तो किस गैस की कमी हो जाएगी, तो किस गैस की कमी हो जाएगी, oxygen gas की कमी हो जाएगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी, ठीक है ना। oxygen gas की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। इसके अलावा देखो ऑक्सीजन जो गैस होती है, इस oxygen gas का उपयोग के बारे में हमने यहाँ से पढ़ लिया कि श्वसन की क्रिया में करते हैं। इसके अलावा कृत्रिम जो श्वसन होता है, कृत्रिम श्वसन, कृत्रिम श्वसन, कृत्रिम श्वसन में भी oxygen gas का उपयोग किया जाता है। जैसे ऑक्सीजन में जो हॉस्पिटल में जो ऑक्सीजन के जो सिलेंडर होते हैं, उन सिलेंडरों में कृत्रिम श्वास के रूप में हम उस सिलेंडर में उपयुक्त जो गैस होती है उसका उपयोग करते हैं। तो कृत्रिम श्वसन के दौरान oxygen gas का उपयोग करते हैं, जिसका उपयोग गोताखोर भी, गोताखोरों के द्वारा भी किया जाता है, पर्वत के ऊपर जो चढ़ते हैं उसके द्वारा भी करते हैं। तो कृत्रिम श्वसन में कौन कौन सी गैसों का मिश्रण होता है, एक तो होती है ऑक्सीजन और एक होती है हीलियम। कृत्रिम श्वसन में oxygen, oxygen plus helium gas का प्रयोग किया जाता है, ऑक्सीजन व प्लस हीलियम गैस का, हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है, हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है। कृत्रिम श्वसन में परीक्षा में पूछा जा सकता है कि कृत्रिम श्वसन में कौन कौन सी गैसों का उपयोग करते हैं, ऑक्सीजन और हीलियम गैस का उपयोग कृत्रिम श्वसन में करते हैं, ठीक। इसके अलावा देखो गैस जो वेल्डिंग होती है, गैस वेल्डिंग में भी oxygen gas का उपयोग करते हैं, लेकिन उसमें ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का उपयोग होता है। तो गैस वेल्डिंग में, गैस वेल्डिंग के रूप में, गैस वेल्डिंग के रूप में, वेल्डिंग के रूप में, गैस वेल्डिंग के रूप में ऑक्सीजन और acetylene, oxygen plus acetylene, acetylene gas का, एसिटिलीन गैस का उपयोग किया जाता है, गैस का उपयोग किया जाता है, उपयोग किया जाता है। ऑक्सीजन प्लस एसिटिलीन गैस का उपयोग किया जाता है। कहाँ, गैस वेल्डिंग में भी इसका उपयोग किया जाता है।
इसके अलावा मैंने आपको ऐसे बताया था कृत्रिम श्वसन में भी इसका उपयोग करते हैं, ठीक है ना। और कृत्रिम श्वसन में ऑक्सीजन और हीलियम गैस का उपयोग करते हैं, जबकि गैस वेल्डिंग में ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का उपयोग करते हैं। इसके अलावा देखो एक चीज का और ध्यान से ध्यान रखें कि जो रॉकेट जो होते हैं, इस रॉकेट में oxygen gas को भी ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है। रॉकेट ईंधन में, रॉकेट ईंधन में, रॉकेट ईंधन में द्रव ऑक्सीजन, द्रव ऑक्सीजन प्लस द्रव हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन गैस को, हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है। द्रव हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में, ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है, काम में लिया जाता है, काम में लिया जाता है, ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है। रॉकेट ईंधन में द्रव ऑक्सीजन और द्रव जो हाइड्रोजन होता है इसको ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखें जो रॉकेट जो ईंधन होते हैं, रॉकेट जो होते हैं, रॉकेट में ईंधन के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। गैस वेल्डिंग में ऑक्सीजन प्लस एसिटिलीन का प्रयोग करते हैं और कृत्रिम श्वसन में ऑक्सीजन और हीलियम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। इतना आप लोग यहाँ से जान पाए होंगे। अब देखो, अब मैं उन क्वेश्चनों की यहाँ से फोटो आपको दिखाने वाला हूं जो आपको ऑक्सीजन से संबंधित प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं। चलिए तो आगे की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि हमारे सामने एक नंबर का जो क्वेश्चन है वो ये है कि पृथ्वी के वायुमंडल में दूसरी सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी? अभी हमने यहां से पढ़ा था कि सबसे ज्यादा मात्रा में तो नाइट्रोजन गैस पाई जाती है, जबकि दूसरे नंबर पे यदि एग्जाम में यदि हमें पूछा जाए तो वो आप लोग यहां से बता सकते हैं कि दूसरे नंबर पर सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली जो गैस होती है वो गैस होती है कौन सी? oxygen gas होती है। तो आप यहां से ए आप सही आंसर बता सकते थे। यदि परसेंट पूछा जाए तो 20.9% या ज्यादा से ज्यादा परीक्षा में 21% इसको लिखा जा सकता है कि ऑक्सीजन वायुमंडल में कितने प्रतिशत के रूप में पाई जाती है। इसके अलावा देखो, दहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस का उपयोग करते हैं? दहन यानी कि किसी भी ईंधन को जलाने के लिए कौन सी गैस की आवश्यकता होती है, ऐसा अभी मैंने आपको बताया था। किसी भी ईंधन को जलाने के लिए हमारे पास कम से कम क्या होनी चाहिए? oxygen gas की आवश्यकता होनी चाहिए। oxygen gas जब होगी जब ही कोई ईंधन जल पाएगा, अन्यथा वो ईंधन नहीं जल पाएगा। दिल्ली पुलिस की दिल्ली पुलिस के एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन ऐसे कैसे पूछा गया था, तो आप यहां से सही जवाब बता सकते थे ए।
कि ऑक्सीजन जो गैस होती है, इस oxygen gas की उपस्थिति में सभी जो ईंधन होते हैं वो जलते हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सी गैसों के मिश्रण का उपयोग गैस वेल्डिंग के रूप में करते हैं। वेल्डिंग के बारे में पूछा गया है, तो गैस वेल्डिंग के रूप में प्रयोग करने के लिए हम कौन सी गैसों का, अभी मैंने आपको यहाँ से लिखा भी लिखाया भी था, चाहे तो आप यहाँ से देख सकते हैं। देखो गैस वेल्डिंग के रूप में, गैस वेल्डिंग के रूप में ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का उपयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आप यहाँ से जवाब बता सकते थे, ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस होती है, इसका उपयोग हम किसमें प्रयोग करते हैं, वेल्डिंग के रूप में प्रयोग इसका किया जाता है। इसी प्रकार एक बेहतरीन क्वेश्चन और आपके सामने है कि यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां, पेड़ पौधे समाप्त कर दिए जाएं तो कौन सी गैस की कमी हो जाएगी, कौन से गैस की कमी बनेगी, कौन सी गैस की। ऐसा हम अभी पढ़े थे कि यदि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कौन करते हैं, वनस्पतियां करती हैं। यदि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया यदि नहीं होगी तो उस स्थिति में क्या होगा, O2 का उत्पादन वायुमंडल में नहीं हो पाएगा, जिससे O2 की यानी कि ऑक्सीजन की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। तो सभी जो वनस्पतियां होती हैं, यदि सभी वनस्पतियां नष्ट कर दी जाएं तो oxygen gas की क्या हो जाएगी, कमी। जबकि यदि वृद्धि के बारे में बात करें कि सभी वनस्पतियां यदि नष्ट कर दी जाएं तो कौन सी गैस की प्रतिशत मात्रा बढ़ जाएगी, तो वो CO2 carbon dioxide की मात्रा बढ़ जाएगी। चलिए तो एक बेहतरीन क्वेश्चन और आपके सामने है कि कौन सा अवयव जलाने में सहायक होता है। चार ऑप्शन जो है उनमें बताना था कि किसी भी वस्तु को, किसी भी पदार्थ को जलाने के लिए कौन से अवयव की रिक्वायरमेंट रहती है, तो वो मैंने आपको बताया कि किसकी आवश्यकता होती है, ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। इस प्रकार इस क्वेश्चन का सही जवाब आप डी आप सही बता सकते हैं। और गैसों से रिलेटिव इसी प्रकार ऐसे छोटे-छोटे वीडियोस के माध्यम से सभी गैसों को हम वन बाय वन करके यहाँ से पढ़ने वाले हैं। बाकी आप अन्य क्वेश्चनों पर भी आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, पीडीएफ आपको मिल ही जाएगी और पीडीएफ से यदि आप प्रैक्टिस करोगे तो विभिन्न प्रकार की गैसों से संबंधित जो आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन क्वेश्चनों के बारे में आपको पता चल ही जाएगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होती है अगले टॉपिक में। तब तक के लिए आप सभी का प्रेम पूर्वक धन्यवाद।